Hello guys and welcome back to Apna College. और आज के इस शानदार वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपना एक प्रपोजल बना सकते हो Google Summer of Code के लिए। तो इस वीडियो के अंदर मैं सबसे पहले अपनी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने वाला हूँ जो कि मैंने एक्सपीरियंस करी अपने Google Summer of Code के दौरान, है ना। तो पिछले साल मैंने Google Summer of Code के अंदर पार्टिसिपेट किया था और ऑर्गेनाइजेशन का नाम था ओपन ई एम आर, ठीक है। तो उसके लिए मैंने कैसे प्रपोजल तैयार किया, क्या-क्या थॉट प्रोसेस थी मेरी, तो मैं पूरी चीज़ आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। साथ में मैं आपको एक ड्राफ्ट प्रपोजल भी दूंगा और उसकी मदद लेके यार आप एक अपना अच्छा सा प्रपोजल बना सकते हो, ठीक है। तो शुरू करते हैं और सबसे पहली चीज़ हम यार Google Summer of Code की वेबसाइट में देख लेते हैं जो इन्होंने टिप्स एंड ट्रिक्स हमको दे रखी है। तो हम यहाँ पे जाते हैं गाइड के अंदर और स्टूडेंट गाइड के अंदर आपको प्रपोजल के लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मिल जाएगी। तो यहाँ पे राइटिंग अ प्रपोजल का सेक्शन है और इसके अंदर हम आ जाते हैं। तो बेसिकली यार इन्होंने कुछ एलिमेंट्स दे रखे हैं। वैसे यार प्रपोजल जो है ना वो प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट डिपेंड करते हैं और हर ऑर्गेनाइजेशन का एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया होता है कि उनके प्रपोजल में उनको क्या-क्या चीज़ें चाहिए जो कि वो अपने गिटहब पेज या कहीं पे भी लिस्ट करके रखते हैं। तो उसको भी हम देखेंगे, पर पहले मैं आपको बता देता हूँ Google Summer of Code क्या हमको टिप्स दे रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ हमको अपने प्रपोजल के अंदर अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है, नाम, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, अगर आपकी ईमेल आईडी है तो वेबसाइट्स वगैरह और टेलीफोन नंबर, वो सब, ठीक है। उसके बाद में आपका टाइटल, जो भी प्रोजेक्ट आप चूज़ कर रहे हो तो एक अच्छा सा इंटरेस्टिंग सा टाइटल रखना, क्योंकि यार वही टाइटल हमारे जो प्रोजेक्ट सिलेक्शन है उसके बाद में वहाँ पे दिखने वाला है, ठीक है। तो एक बार मैं आपको टाइटल बता देता हूँ कैसे आपके टाइटल दिख रहे होते हैं। तो जैसा कि मैं पास्ट प्रोजेक्ट्स में जाता हूँ और अपना ही प्रोजेक्ट का एग्जाम्पल लेके बता देता हूँ। तो तो यहाँ पे यार मैंने ओपन ई एम आर का पेज खोल रखा है और इसके अंदर आप देख सकते हो ये तीन प्रोजेक्ट सेलेक्ट हुए थे पिछले साल। तो इसके अंदर आप देखो तो ये जो है हमारा F H I R integration, ये हमारा प्रोजेक्ट का नाम है। इसी तरह से यहाँ देखोगे तो hybrid app supporting image processing, और ये जो नाम है वो आ, हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके आइडिया लिस्ट में नाम था उससे अलग है। ये नाम हमको खुद से डिसाइड करना होता है, ठीक है। तो बस यार वही आप नाम उसके अंदर लिख रहे होंगे टाइटल के अंदर। फिर आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट यहाँ पे है सिनोप्सिस। तो इसके अंदर बेसिकली आपको अपने जो भी प्रोजेक्ट है उसकी थोड़ी समरी देनी है, क्या आपकी ऑर्गेनाइजेशन करती है और क्या क्या आपको उसमें अच्छा लगता है, क्यों आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन को चूज़ कर रहे हो, ये सारी चीज़ें आप उसके अंदर लिख रहे होंगे, ठीक है। और फिर आपके बेनिफिट्स टू द कम्युनिटी, तो बेसिकली आपको ओपन सोर्स क्यों पसंद है और क्या-क्या चीज़ें आपको सीखने को मिलती है ओपन सोर्स से और क्यों Google Summer of Code आपको पसंद है, ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर लिखने वाले हो, ठीक है। फिर डिलीवरेबल्स की बात आती है तो यार ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि इसके अंदर आपको अपने प्रोजेक्ट से रिलेटेड हर एक छोटी से छोटी चीज़ लिखा है यहाँ पे सबसे पहली लाइन में, include a brief clear breakdown structure with milestone and deadlines. तो आपका टेन वीक्स का यार प्रोजेक्ट है, है ना, तो टेन वीक्स के अंदर हर वीक में आप क्या-क्या करने वाले हो, हर चीज़ आप यहाँ पे डेडलाइन माइलस्टोन्स के साथ बना के दोगे, ठीक है, ताकि यार जो भी उसको पढ़ रहा हो उसको लगे कि हाँ भाई ये बंदा सीरियस है और ये जो भी करेगा अच्छे से ही करेगा, ठीक है। तो ये कॉन्फिडेंस अगले बंदे को आ जाना चाहिए जो भी उस प्रपोजल को पढ़ रहा है, ठीक है। और उसके बाद में है रिलेटेड वर्क। तो बेसिकली यार आपने क्या पास्ट में कॉन्ट्रीब्यूशंस किए हैं अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन में, या फिर अभी भी आप कोई कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहे हो किसी और ऑर्गेनाइजेशन में, तो उनको भी यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हो। फिर आता है बायोग्राफिकल इन्फॉर्मेशन। तो बेसिकली आपने पढ़ाई कहाँ से करी और अपने कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह आप इसके अंदर दिखा सकते हो, और साथ में अगर आपने कोई इंटर्नशिप वगैरह कर रखी है तो उसके बारे में भी थोड़ा बहुत यहाँ पे दिखा देना। तो बेसिकली रेज्यूमे टाइप की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ देनी है। उसके बाद में फॉलो द रूल्स. तो बेसिकली यार हमारा जो प्रपोजल होने वाला है उसको आप आ, कहीं पे भी बना सकते हो। मोस्टली हम Google डॉक्स के अंदर ही बनाते हैं। मैंने भी Google डॉक्स में बनाया और मैंने जितने भी प्रपोजल देखे हैं ऑलमोस्ट सारे Google डॉक्स में बनते हैं, ठीक है। तो उसकी जो लिंक होती है वो हमको देनी पड़ती है। और ये जो आ, हमारा प्रपोजल है उसको हम टेक्स्ट फॉर्मेट में ही रखेंगे और एकदम सिंपल सा, हमको यहाँ पे यार फंकी चीज़ें यूज़ नहीं करनी है, एकदम प्लेन सिंपल टेक्स्ट के अंदर सारी चीज़ें आपको लिख रही होगी, ठीक है। तो जैसे ही मैं आपको प्रपोजल दिखाऊंगा तो आपको ये सारी चीज़ें समझ आ जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं। तो फिर नेक्स्ट यहाँ पे इन्होंने दे रखा है आउटसाइड द प्रोजेक्ट लिस्ट. तो बेसिकली ये जो आइडिया लिस्ट के अंदर आपने आइडियाज़ देखे हैं उनके अलावा भी आप कोई अपने से आइडिया बना सकते हो और उनको प्रपोज कर सकते हो। इस प्रपोजल में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप प्रपोजल में वही चीज़ लिखो या वही कोई प्रोजेक्ट बनाओ जो कि वहाँ पे आइडिया लिस्ट में दे रखा है। ऐसा अक्सर होता है कि कोई यार नया सा प्रोजेक्ट के प्रपोजल यहाँ लोग ऑर्गेनाइजेशन को देते हैं और वो नया प्रपोजल डायरेक्ट सेलेक्ट हो जाता है बिना आइडिया लिस्ट के अंदर आए। तो ऐसा भी पॉसिबल है। और इसीलिए यार आप ऑर्गेनाइजेशन को अच्छे से देखिए, उनकी ज़रूरतों को समझिए और जो भी उनको ज़रूरत हो उस टाइप का आप एक प्रपोजल बनाइए, ठीक है ना। और अगर आप यार आइडिया लिस्ट से आ, कुछ हट के प्रपोजल बना रहे हो तो चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं कि आपका जो आइडिया है प्रपोजल में वो सेलेक्ट हो। क्यों? क्योंकि यार वो अलग है। अगर वो अच्छा हुआ तो डेफिनेटली यार चांसेस है कि आपका जो आइडिया है वो सेलेक्ट हो जाएगा। और फिर यार अगर आप आइडिया लिस्ट से भी कोई आइडिया सेलेक्ट कर रहे हो तो कुछ ऐसा आइडिया सेलेक्ट करो जिसके चांसेस ज़्यादा हो सेलेक्ट होने के, क्योंकि यार सारे आइडियाज़ सेलेक्ट कभी भी नहीं होते हैं। हर ऑर्गेनाइजेशन के पास एक गिनी चुनी स्लॉट्स होती है कि वो लोग तीन लोगों को या दो बंदों को सेलेक्ट कर सकते हैं, और ये स्लॉट्स जो है वो बाद में डिसाइड होते हैं आपके प्रपोजल सबमिट होने के बाद। मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद Google डिसाइड करेगा कि यार हर ऑर्गेनाइजेशन में कौन-कौन लोग सेलेक्ट हो सकते हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है जो कि आपको यार कोई जी सॉकर ही दे सकता है, क्योंकि ये चीज़ें यार हमको बाद में ही पता चली थी। जब मैंने यार अपना प्रपोजल सबमिट कर लिया था, उसके बाद में जब हमने रिव्यू करवाया तब उन्होंने बोला था कि यार हमारे पास नंबर ऑफ़ स्लॉट्स थे, तो उनके पास सिर्फ तीन स्लॉट थे और वो सिर्फ तीन प्रोजेक्ट्स को सेलेक्ट करना कर सकते थे, जबकि उनके पास जो प्रपोजल्स थे वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आए थे। और यार वो खुद कन्फ्यूज़ हो जाते हैं कभी कभी कि कौन सा प्रपोजल चूज़ करें। और यहीं पे यार आपके जो इंटरेक्शंस है अपने मेंटोर्स के साथ में वो काम आते हैं। अगर आप ज़्यादा बातचीत रखते हो अपने मेंटोर के साथ में और अगर आप जुड़े हुए हो उनके साथ में और वो अच्छे से जानते हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपने अगर कॉन्ट्रीब्यूशंस कर रखे हैं, आप अच्छे से इंटरेक्ट कर रहे हो, आपका प्रपोजल भी अच्छा है, तो definitely you are gonna select in Google summer of code. ठीक है, अब नेक्स्ट चीज़ है जनरल नोट। तो इसके अंदर यार बेसिकली यही लिखा है कि यार हम ज़्यादा से ज़्यादा तीन प्रपोजल सबमिट कर सकते हैं और हमारा जो प्रपोज़ल है वो अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए और ये सारी चीज़ें जो कि मैंने आपको अभी अभी बताई। ठीक है, तो ये तो हमने देख ली Google Summer of Code की गाइडलाइन और उसके अंदर प्रपोजल कैसे हम बनाते हैं। लेकिन ऐसा भी होता है कि यार कुछ पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन अपना एक क्राइटेरिया बनाती है कि उनको क्या चाहिए होगा एक प्रपोजल के अंदर। तो यार आपको हर ऑर्गेनाइजेशन के बेसिस पे अपने प्रपोजल को चेंज करना पड़ेगा और ऑब्वियसली आपका जो प्रोजेक्ट होगा वो तो अलग होगा ही। और अगर आपको ये देखना है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन में प्रपोजल में मतलब उनको क्या चाहिए, तो वो हम कहाँ से देख सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये सारी ऑर्गेनाइजेशन लिस्टेड है इस बार, है ना। तो इसके अंदर मैं सबसे पहले ये फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशन को खोल देता हूँ और इसमें हम लर्न मोर पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आप नीचे आओगे तो इस सेक्शन के अंदर हमको बता रखा है कि उनको क्या-क्या चाहिए। तो personal detail, name, contact detail, short bio, project description, तो ये सारी चीज़ें इनको चाहिए होगी एक प्रपोज़ल के अंदर। और यही सारी चीज़ें यार उस चीज़ों की गाइड में भी थी, तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं है। लेकिन कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशन होगी जिसके अंदर आपको पर्टिकुलर कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें मिल रही होगी, मतलब उनको प्रपोज़ल के अंदर कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें चाहिए होंगी, तो वो आपको वहाँ पे देखना होगा। ठीक है, अभी के लिए आप जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में कंट्रीब्यूट कर रहे हो उसके लर्न मोर करके इस नीचे वाले सेक्शन में जाके एक बार देख लो क्या-क्या चीज़ें उनको प्रपोज़ल के अंदर चाहिए और उस हिसाब से अपना प्रपोज़ल बनाना शुरू कर दो। और यार एक ख़ास बात कि जितना जल्दी आप अपना प्रपोज़ल बनाना शुरू करोगे उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए, क्योंकि यार जितना ज़्यादा टाइम हम रिव्यू करवाएंगे लोगों से और फिर उनके हिसाब से वो जो भी चेंजेस बोलते हैं उनको आप करोगे तो ये प्रोसेस आपका दो तीन बार रिपीट होगा। आप बार बार उस प्रपोज़ल को देखोगे, कुछ चेंज करोगे, रिव्यू करवाओगे, फिर वो जो रिव्यूअर होगा वो आपको कुछ बताएगा कि भाई ये चीज़ें हैं, इनको ठीक करो, फिर आप उसको ठीक करके वापस भेजोगे। फिर ये जो प्रोसेस है ये दो तीन बार रिपीट होगा, तब जाके एक ढंग का प्रपोज़ल आपके पास तैयार मिलेगा जो आप अपने मेंटोर को दिखा सकते हो। फिर मेंटोर्स भी आपके देखेंगे और अगर उनको पसंद आया तो तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर वो भी आपको चेंजेस दिखाएंगे, है ना। फिर वो प्रोसेस भी एक दो बार रिपीट होगा। फिर आपका ये जो ड्राफ्ट प्रपोजल है वो तैयार हो गया, तो अब लास्ट में आप अपना फाइनल प्रपोजल भी दे सकते हो, ठीक है ना। तो डेट्स हम यहाँ पे यार देख लेते हैं एक बार क्या है प्रपोजल की। तो थर्टीन अप्रैल तक आप लास्ट अप्लाई कर सकते हो। तो March twenty nine to April thirteen तक का आपके पास टाइम है और ट्वेंटी नाइन्थ मार्च तक आप अपना आइडिया अच्छे से सेलेक्ट कर लो, क्योंकि उसके बाद ये जो पंद्रह दिन है ना हमारे, तो इस बीच आपको अपना प्रपोजल अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है ना। इन पंद्रह दिन के अंदर यार पूरी मेहनत कर लो अपने प्रपोजल के ऊपर, और इससे पहले का जो टाइम है, मतलब अभी आप अपना मेन फोकस रखिए कॉन्ट्रीब्यूशंस के ऊपर, ठीक है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट हमारे प्रपोजल की तरफ। तो यहाँ पे मैंने Google डॉक्स में अपना प्रपोजल खोल दिया है और ये मेरा ऑफिशियल प्रपोजल है जो कि मैंने अपने मेंटोर्स के साथ में शेयर किया था, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहली चीज़ मैंने रख, एक लोगो लगा दिया है। अब लोगो आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है ना। उसके बाद में title, the most important thing is title, ठीक है। फिर जब भी आप प्रपोजल बना रहे हो तो उसकी डेट आप यहाँ पे डाल सकते हो। फिर अबाउट मी, जो कि यहाँ पे सबसे पहले लिखा ही है, आपके बारे में आपको लिखना है, तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे रखी है। नेम एंड कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन की जगह मैंने अबाउट मी लगा दिया। और फिर नाम और टाइम जोन, टाइम जोन क्यों ज़रूरी है? अब यार देखो, आपके जो मेंटोर्स है वो कहीं से भी आ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो इंडिया के ही होंगे, वो ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका कहीं से भी हो सकते हैं। तो टाइम का यहाँ पे मेंशन करना बहुत ज़रूरी है कि आपके मेंटोर्स कौन से टाइम जोन में हैं और आप कौन से टाइम जोन में हो, क्योंकि जब मैंने पार्टिसिपेट किया था तो मेरे जो मेंटोर्स थे वो अमेरिकन्स थे। अब क्योंकि वो अमेरिकन्स थे तो जब भी मेरे को कॉन्ट्रीब्यूशंस या फिर उनके साथ में कुछ भी बातचीत करनी होती थी तो मोस्टली वो टाइम जो था वो रात का ही हुआ करता था। तो मतलब हम मीटिंग्स करते थे तो वो दस बजे होती थी। क्यों? क्योंकि यार उनके वहाँ पे उस वक्त टाइम सुबह का हुआ करता था। तो इसलिए हम पहले से बता के रखते हैं कि हमारा टाइम जोन ये है और इस हिसाब से हम मीटिंग्स कब रख सकते हैं, ये सारी चीज़ें उनको पहले से बतानी होती है और इसीलिए यहाँ पे मैंने टाइम जोन को भी मेंशन किया है। फिर मेल कोर्स आप कौन सा एनरोल कर चुके हो और यूनिवर्सिटी और ये सारी चीज़ें नॉर्मल है। फिर लिंक्स हाँ इंपॉर्टेंट होते हैं, अगर आप उनको अगर आपको जानना हो इस प्रपोजल के अलावा आप क्या-क्या करते हो तो वो सारी चीज़ें गिटहब या लिंक्डइन की मदद से वो आपके देख लेंगे, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट है यहाँ पे मैंने अपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में लिखा है और अपने प्रोजेक्ट के बारे में लिखा है, क्यों मैं इस प्रोजेक्ट में कंट्रीब्यूट करना चाहता हूँ और क्या-क्या मतलब मेरे को अच्छा लगता है, कैसे क्यों मैं पैशनेट हूँ इस प्रोजेक्ट के बारे में, ये सब मैंने इसके अंदर लिखा है। उसके बाद में नेक्स्ट चीज़ है प्रोजेक्ट। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, आ, कोई भी यार ये सारी चीज़ों के बेसिस पे आपको जज नहीं करेगा कि आप कितने अच्छे हो, वो सिर्फ इस पॉइंट पे जज करेंगे कि आप इस प्रोजेक्ट में क्या डिलीवर करने वाले हो। तो यहाँ पे यार प्रोजेक्ट का नाम मैंने लिख दिया है और इसके बाद में सिनॉप्सिस बेसिकली इसमें यही है कि आ, क्या मेजर गोल है हमारा। तो वो मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। अब ये चीज़ तो डिपेंड करती है आपके प्रोजेक्ट के ऊपर। तो मेरा यार ए पी आईज़ का प्रोजेक्ट था, तो हमारी ए पी आई क्या हेल्प करने वाली है पेशेंट्स, एनकाउंटर रिसोर्सेज, ये सारी चीज़ें मेरे प्रोजेक्ट से रिलेटेड है। तो आप इस पर ज़्यादा टेक्स्ट पे ध्यान मत दीजिए, टेक्स्ट खाली यही है कि मेरे प्रोजेक्ट में क्या था। अब आपके प्रोजेक्ट में जो भी हो आप उसको समराइज़ करके यहाँ पे लिख देना। उसके बाद में जो जो आप अकम्प्लिश करने वाले हो मेन मेन फीचर्स वो आप यहाँ पे मेंशन कर दो। अब नेक्स्ट चीज़ मैंने यहाँ पे यार एक डायग्राम सा उठाया है और वो यहाँ पे लगाया है। तो यार डायग्राम्स बना के अगर आप यहाँ पे दोगे तो इम्प्रेशन और सीरियसनेस इससे दिखती है कि आप कितने सीरियस हो अपने प्रोजेक्ट को लेकर, ठीक है ना। तो उससे क्या होगा बेसिकली यार मेंटोर्स और जो भी इस प्रपोजल को पढ़ेगा, मेंटोर्स के अलावा यार कम्युनिटी मेंबर्स जो होते हैं वो भी इन प्रपोजल्स को बेसिकली पढ़ते हैं, क्योंकि यार जो भी ऑर्गेनाइजेशंस होती है ओपन सोर्स उसके अंदर कम्युनिटी मैटर करती है और कम्युनिटी बहुत बड़ी होती है कभी-कभी। और आपने नाम सुना हो फोसोलॉजी का, तो उसकी कम्युनिटी बहुत बड़ी है। तो अब यार अगर कम्युनिटी बड़ी होगी तो बहुत ज़्यादा लोग आपके प्रपोजल को देखेंगे और अगर उनको पसंद आया तो ज़रूर से आपके मेंटोर्स को भी आएगा, और वो तभी आएगा जब आप सीरियस हो गए अपने प्रोजेक्ट को लेकर। और सीरियसनेस दिखाने के लिए हम ग्राफ्स और अपने प्रोजेक्ट को बेसिकली एक्सप्लेन करिए इन डिटेल जितना आप कर सकते हो, ग्राउंड टू लाइक एकदम मतलब ऊपर तक आप एकदम अच्छे से एक्सप्लेन कर दीजिए, ठीक है ना। नेक्स्ट मैंने अपने प्रपोजल में अपने जितने भी अलग-अलग मैं ए पी आईज़ के एंड पॉइंट्स डाल रहा था उसके बारे में एक्सप्लेन किया है कि हर एंड पॉइंट में क्या-क्या होने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हो छोटा सा डिस्कशन हमने किया था कि अ, हमारे जो मेंटोर हैं उन्होंने कुछ क्वेश्चंस पूछे थे मेरे से और मैंने उनको यहाँ पे जवाब दिया है। तो ये सारी चीज़ यार Google डॉक्स पे आसानी से हो जाती है और इसीलिए यार हम Google डॉक्स को रेफ़र करते हैं। फिर नेक्स्ट चीज़ हम देखें तो यहाँ पे मैंने एंड पॉइंट्स बता रखे हैं और क्या-क्या ऑपरेशंस मैं इस प्रोजेक्ट के माध्यम से यहाँ पे देने वाला हूँ, क्या-क्या ए पी आईज़ बनाने वाला हूँ, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे दे रखी है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़, अब प्रपोजल में यार जो सारी आप चीज़ें दो, ऐसा ज़रूरी नहीं हो कि वो टेन वीक्स के अंदर पूरा हो जाए। तो उसके लिए यार आप क्या करोगे, आपका जब प्रोजेक्ट शुरू हो जाए तो उसके बाद में हर वीक या हर दिन आप अपने मेंटोर से कनेक्टेड रहिए और उनको बताते रहिए कि क्या-क्या काम आपने किया है। तो बेसिकली उनको पता चलना चाहिए कि आप काम कर रहे हो, और अगर आप काम कर रहे हो अच्छे से और फिर भी आपका प्रोजेक्ट पूरा ना हो तो बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं है यार। वहाँ पे ये नहीं देखेंगे कि आपका प्रोजेक्ट कितना हुआ या कितना नहीं हुआ। अगर आपने अच्छे से काम किया है फिर भले ही प्रोजेक्ट कंप्लीट ना भी हुआ हो तो वो आपको यार पास कर देंगे Google summer of code के अंदर, ठीक है। तो नेक्स्ट मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ टाइमलाइन। और टाइमलाइन में यार पहले टाइमलाइन थोड़ी सी अलग हुआ करती थी क्योंकि पहले प्रोजेक्ट लंबा था, अब प्रोजेक्ट को शॉर्ट कर दिया तो आप उस हिसाब से अपनी टाइमलाइन को भी शॉर्ट कर लीजिएगा। मैं आपको ड्राफ्ट प्रपोजल दूंगा तो उसके अंदर आपकी टाइमलाइन छोटी होगी, ठीक है।
अब नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे कोडिंग पीरियड है। तो बेसिकली हर वीक के अंदर मैं क्या क्या चीज़ें करने वाला हूँ उसको मैंने यहाँ पे लिख रखा है। अब ज़रूरी नहीं है आप इसको फॉलो करो, लेकिन यार यहाँ पे आप अच्छे से हर चीज़ को लिख के दोगे तो फिर से ये एक चीज़ दिखाएगा कि आप कितने सीरियस हो अपने प्रोजेक्ट को लेकर, और जितने ज़्यादा आप सीरियस हो उतने ज़्यादा आपके चांसेस है सेलेक्ट होने के, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने हर इवेल्यूएशन के बाद में क्या-क्या चीज़ें हम करने वाले हैं वो सारी चीज़ मैंने इसके अंदर बता रखी थी और इससे आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। फिर एक्स्ट्राज में बेसिकली यार इस प्रपोजल से रिलेटेड जो भी है वो तो हमने ऊपर लिख दिया, लेकिन आप कोई और बग्स फिक्स कर रहे हो, आप किसी और चीज़ में भी इंटरेस्टेड हो उस ऑर्गेनाइजेशन या उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड या उस रिपोजिटरी में आप किसी इशू पे काम कर रहे हो, तो उन सारी चीज़ों को आप यहाँ पे मेंशन कर लीजिए कि क्या-क्या मैं और करने वाला हूँ। मतलब ये प्रोजेक्ट तो हम करेंगे ही और इसी बीच हम कुछ और भी कर रहे हैं, तो वो इस एक्स्ट्रास के सेक्शन में आप मेंशन कर सकते हो। हालांकि ये कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है। नेक्स्ट है एक्सपेक्टेशन फ्रॉम मेंटर। तो ये यार बेसिक सी चीज़ है और ये मैंने भी कॉपी पेस्ट ही किया था, तो आप भी यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लीजिएगा। और इसके अंदर बेसिकली आपकी क्या एक्सपेक्टेशन रहती है अपने मेंटोर्स से वो आपको बतानी है। और इस पर भी यार हमारे मेंटोर्स ने कुछ कुछ बातें कही थी। तो बेसिकली यार कुछ ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होती नहीं है हमारी मेंटोर्स से, बस वो हमको जब भी कोई अड़चन आए तो वो हमको यहाँ हेल्प कर दे, इतनी सी हमारी एक्सपेक्टेशन होती है। और अगर मैं अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूँ तो मेरे मेंटोर्स बहुत ही शानदार अमेजिंग से थे, उन्होंने मेरी हर पॉइंट पर हेल्प करी थी। और जितने भी मैंने मेंटोर्स को देखा है अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, सब यार बहुत हेल्पफुल होते हैं और आपको कहीं पे भी प्रॉब्लम आए तो वो हेल्प कर लेंगे। अब ध्यान रखना यार, हेल्प का मतलब यहाँ पे ये नहीं कि वो आपको बैठ के कोड करवाएंगे, वो आपको सिर्फ बता देंगे जहाँ जहाँ आपको प्रॉब्लम आ रही है। तो कोई फाइल अगर आपको ढूंढनी है नहीं मिल रही है, या फिर कोई कमांड आपसे नहीं चल रहा है, तो इन टाइप की चीज़ों को वो सॉल्व कर लेंगे। लेकिन मेन चीज़ जो आपका काम है वो तो आप ही को करना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कमिटमेंट्स। तो बेसिकली यार अभी एग्ज़ाम्स वगैरह चल रहे हैं लोगों के, है ना, प्रैक्टिकल्स आ रहे हैं, तो अगर आपका कोई भी इस टाइप की सिचुएशन है तो वो आप यहाँ पे पहले से मेंशन कर लेना, वरना यार बाद में हो, ऐसा हो सकता है कि आपका जो मेंटोर हो वो आपको पास ना करे जस्ट इस वजह से क्योंकि आप वहाँ पे उस वक्त अवेलेबल नहीं थे जिस वक्त वो टाइमलाइन के हिसाब से आपने जो भी बताया था उस टाइम पे आप अगर अवेलेबल नहीं थे तो वो यहाँ पे आपको फेल कर सकते हैं। इसीलिए यार ज़रूरी है कि आप कमिटमेंट में ही कि आप पहले से बता दो कि किन किन दिन आप अवेलेबल नहीं हो, ठीक है ना। तो ज़रूर से यार ये चीज़ अच्छी है, आपके मेंटोर समझ जाएंगे कि यार आप अगर अवेलेबल नहीं हो तो कोई बात नहीं यार, आपकी जो टाइमलाइन है उस हिसाब से आपका काम हो जाना चाहिए, दैट्स इट, ओके. फिर आफ्टर GSOC, तो बेसिकली यार GSOC के बाद आप क्या-क्या करने वाले हो, क्यों आप इंटरेस्टेड हो और क्या-क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस आप कर सकते हो और क्या-क्या चीज़ें आप पार्टिसिपेट करने वाले हो उस कम्युनिटी के अंदर, ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर लिख दोगे। फिर नेक्स्ट चीज़ है इंट्रोडक्शन। तो बेसिकली मेरे को क्या क्या आता था मेरे अपने बारे में मैंने यहाँ पे इस सेक्शन में मेंशन किया है। अगर आप भी मेंशन करना चाहो तो आप इसमें मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट चीज़ मेरी इंटर्नशिप्स के बारे में मैंने यहाँ बताया था कि क्या क्या इंटर्नशिप्स मैंने कर रखी है और इसके अंदर बेसिकली कुछ क्वेश्चंस इन्होंने यहाँ पे पूछे हैं, तो इस बारे में यहाँ पे डिस्कशन हुआ था। उसके बाद में नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे मेरे जितने भी ओपन सोर्स कॉन्ट्रीब्यूशंस है वो मैंने मेंशन किए थे। तो बेसिकली यार ओपन ई एम आर से जस्ट पहले, मतलब जब Google Summer of Code के बारे में मैंने सुना था तो शुरुआत में मैंने P H P my admin को एज ऑर्गेनाइजेशन सेलेक्ट किया था और वो भी काफ़ी शानदार सी ऑर्गेनाइजेशन है और उसमें भी काफ़ी मज़ा आया, मेंटोर्स काफ़ी सपोर्टिव और बहुत अच्छे थे। तो उसके जो पी आर्स थे वो मैंने यहाँ पे एक टेबल बना के इनको दिखा दिए कि ये मेन मेन पी आर्स थे। अब बेसिकली यार आप चाहो अपना प्रपोजल को बड़ा करना तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पी आर्स यहाँ पे दिखा सकते हो, लेकिन मैंने यार तीन चार पी आर दिखाई और उसके बाद में सब पी आर का एक मर्ज करके यहाँ पे एक ही, एक ही लिंक के अंदर सारी पी आर्स डाल दी। तो बेसिकली यार इससे पता चल जाता है कि बंदा क्या काम कर चुका है और इसके बेसिस पे यार लोग आपको जज करेंगे। तो आपके जितने ज़्यादा पास्ट कॉन्ट्रीब्यूशंस है उससे पता चलेगा कि हाँ भाई ये बंदा सीरियस है, ये बंदा कर सकता है काम। और अगर आप कर सकते हो तो ऑब्वियसली यार वो तो यही चाहते हैं कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन को जितनी ज़्यादा हेल्प मिले, कोई अच्छा बंदा जुड़ जाए, वही उनका मेन मोटिव होता है। ठीक है, फिर यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे मैंने ओपन ई एम आर के अंदर और क्या कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं वो भी मैंने इसके अंदर मेंशन किया। तो बेसिकली यार अगर आपने ऑलरेडी कंट्रीब्यूशंस कर रखे हैं तो ज़रूर से उनको भी मेंशन कीजिए ताकि आपके मेंटोर्स को पता चले कि भाई इसने इतने सारे कंट्रीब्यूशन ऑलरेडी हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कर रखे हैं, तो ये बंदा हमारा प्रोजेक्ट कर सकता है और अगर कर सकता है तो इनको सेलेक्ट करना है। ठीक है, फिर नेक्स्ट चीज़ है रेफरेंस। तो बेसिकली यार ये जो आ, हमारा प्रोजेक्ट है उसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन हम लेते हैं तो बेसिकली यार ये सारी चीज़ें मैंने कहीं ना कहीं से ली थी, तो कहाँ से ली वो मैंने यहाँ नीचे मेंशन कर दिया। तो यहाँ पे आप जो भी डेटा अपने प्रोजेक्ट के बारे में डाल रहे हो तो उनके जो रिसोर्सेज है उनको नीचे मेंशन कर दीजिए ताकि उनको पता चले कि भाई उसने यहाँ यहाँ से की गाइड्स को पढ़ा और उसके बाद में ये प्रपोजल बनाया है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यार बहुत इंपॉर्टेंट है और ध्यान रखने वाली। और ध्यान रखना जब भी आप प्रपोजल बनाओ तो मिनिमम सात से आठ पेज का प्रपोजल होता है मिनिमम। अब बेसिक चीज़ों से ही आपका प्रपोजल कवर हो जाएगा, बट प्रोजेक्ट वाली चीज़ मेन है और उसके लिए आप तीन से चार पेजेस लीजिए, आराम से टाइमलाइन बनाइए, ग्राफ्स बनाइए और जो हो सके उनको अच्छे से पूरे इन डिटेल इन डेप्थ में एक्सप्लेन कीजिए ताकि आपके मेंटोर्स को पता चले कि भाई ये बंदा सीरियस है। ठीक है, अब जैसे ही आपका प्रपोजल बन चुका है, अब आपका काम क्या है, अब आपको ये प्रपोजल शेयर करना है। लिंक आप शेयर कीजिए अपने मेंटोर्स के साथ में, अपने जो पास GSOC के पार्टिसिपेंट्स हैं उनके साथ में। आप हमारे लाइव सेशन में भी जुड़ सकते हो जो कि हम रखने वाले हैं डिस्कॉर्ड के ऊपर। तो फटाफट से यार सबसे पहले तो ज्वाइन कर लीजिए डिस्कॉर्ड और वहाँ पे हम अनाउंस कर देंगे जब भी हम उस सेशन को रखने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में जैसे ही हम रिव्यू करते हैं तो यार कुछ चेंजेस आपको लोग सजेस्ट करेंगे, तो जो भी चेंजेस वो सजेस्ट कर रहे हैं उनको आप चेंज कीजिए और फिर से एक बार और रिव्यू करवाइए। ये प्रोसेस चलता जाएगा जब तक एक अच्छा सा वेल ऑर्गेनाइज्ड प्रपोजल ना बन जाए, ठीक है। तो एक बार यार हमारा प्रपोजल बन जाता है, Google summer of code के वहाँ पे अकाउंट में डालिए और ड्राफ्ट प्रपोजल के बाद में वो हो सकता है कि Google खुद रिव्यू करे आपके प्रपोजल को, ऐसा भी होता है कभी-कभी Google के जो एडमिन है वो भी रिव्यू करते हैं प्रपोजल। तो बस यार ये था मेरा प्रपोजल। अब कुछ टिप्स मैं आपको देना चाहूँगा। तो बेसिकली यार मोस्ट चीज़ें तो मैंने इसमें एक्सप्लेन कर ली है। तो ये था यार मेरा प्रपोजल। अब नेक्स्ट चीज़ ये है कि यार हमारा जो प्रपोजल है वो इतना मैटर नहीं करता है जितने हमारे कॉन्ट्रीब्यूशंस मैटर करते हैं, क्योंकि कॉन्ट्रीब्यूशंस एक ऐसी चीज़ है जिससे वो आपको डायरेक्टली जज कर रहे हैं, जिससे वो आपको देख रहे हैं कि भाई ये बंदा क्या कोड कर रहा है। कोड तो वहीं दिख रहा है जहाँ आपके कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, आपके प्रपोजल्स तो एक बाद की बात है, जब आपने बहुत सारे कॉन्ट्रीब्यूशंस कर लिए हैं तब आप जाके प्रपोजल बनाइए। उससे पहले तो प्रपोजल बनाना is not like good idea अगर आपने कॉन्ट्रीब्यूशंस ज़्यादा नहीं करें, ठीक है। और लास्ट चीज़, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को अवॉइड कीजिए। ग्रामरली का यूज़ कर सकते हो आप, है ना। ग्रामरली का यूज़ करके अच्छे से अपने पूरे डॉक्यूमेंट को चेक कीजिए, कहीं पे भी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स ना हो, ठीक है। और प्रॉपर इंग्लिश का यूज़ कीजिएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see ya, have a great day and I will catch you up in the next one.